बाबा महाकाल की नगरी उज्जैन में इंसानियत को शर्मसार करने वाला मामला सामने आया है। 12 साल की नाबालिग लड़की का दुष्कर्म किया गया। लड़की के प्राइवेट पार्ट से खून भी बह रहा था। वो अर्धनग्न अवस्था में थी। घटना का खुलासा सीसीटीवी फुटेज से हुआ। ये घटना 26 सितंबर के पहले की बताई जा रही है। जानकारी के मुताबिक पीड़िता वडनगर रोड पर मुरलीपुरा से आगे दांडी आश्रम के पास मिली थी। उसके कपड़े खून से सने हुए थे। बच्ची करीब 8 किलोमीटर तक पैदल चली। उसने कई लोगों से मदद की गुहार लगाई, लेकिन किसी ने भी मदद के लिए हाथ आगे नहीं बढ़ाया। दांडी आश्रम पर रहने वाले राहुल शर्मा ने पीड़िता से बात की और डायल 100 को मामले की जानकारी दी। इसके बाद पुलिस मौके पर पहुंची और बच्ची को जिला अस्पताल में भर्ती कराया। बच्ची की मदद करने वाले पुजारी राहुल ने बताया कि मैंने बच्ची को देखा तो उसके शरीर से खून बह रहा था। उसने नीचे वस्त्र नहीं पहने थे। मैंने उसे तन ढकने के लिए कपड़ा दिया। इसके बाद मैंने उसे अपना मोबाइल दिया और कहा कि अपने माता पिता का नंबर याद हो तो फोन कर लो। उसकी आंखें सूजी हुई थी। मैंने उससे पूछा, तुम्हारे माता पिता कहाँ हैं? तुम किसके साथ यहाँ आई हो? तुम्हारी ये दुर्दशा किसने की? लेकिन बच्ची कुछ भी बताने में असमर्थ थी।